You said I was a piece of art. You decided to paint my heart. But you colored it gray, then you put it in a frame, hung it beside other hearts gray as
आज का वीडियो है बिल्कुल अलग और मैं इसमें क्या कर रही हूँ, कुछ रेसिपीज बना रही हूँ और रेसिपीज बनाने के साथ साथ कुछ kitchen की नई छोटी छोटी सी चीजें हैं वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो विदाउट टाइम वेस्ट किए हुए हम बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ। मजा आएगा देखने में, बहुत अच्छी तो रेसिपी भी बहुत बढ़िया है और जो छोटी छोटी सी चीजें हैं ना वो भी बड़ी इंटरेस्टिंग सी हैं। जब कोई मेहमान आता है ना तो ट्रे की ज़रूरत पड़ती है और अब आजकल तो बहुत सुंदर सुंदर ट्रेज आती हैं, जैसे वुडन आती हैं और उनमें जब आप कोई कप्स वगैरह रखते हो तो दाग पड़ जाते हैं और वो बहुत जल्दी ख़राब सी दिखने लगती हैं। तो देखिए ट्रेज में बिछाने के लिए ना एक बहुत ही अच्छी लाइनिंग आती है, ये पेपर की बनी हुई होती है, बहुत सुंदर डिज़ाइन होता है इनका और ये अलग-अलग साइजेस में मिलती हैं। ये मैंने लोकल शॉप से ली थी और ये एक पैकेट में मेरे ख्याल से 300 से ऊपर होती हैं अगर मैं सही हूँ तो। और ये आपके ना बहुत आराम से साल दो साल तक चल जाती हैं और जैसा आपका ट्रे का साइज़ हो उस हिसाब से ही आप इसको जो है बिछा सकते हैं। तो एक तो इससे क्या होता है, जो ट्रे होती है ना वो बहुत ही सुंदर दिखने लगती है और ये हमारी जो एक ख़राब ट्रे है ना, अगर मान लो उसमें कुछ निशान पड़े हुए हैं तो उनको भी छिपा देती है। एक बहुत ही काम की चीज़ मुझे ये लगी। और इसके अलावा अगर आपके पास ये नहीं हो तो पुराने डाइनिंग टेबल के जो मैट्स होते हैं ना वो भी आप बिछा सकते हैं और थोड़े से कंट्रास्ट कलर में खरीदिए जो भी आपकी ट्रे का कलर हो। और देखिए जैसे अब ये कप हटाया तो यहाँ पे निशान पड़ गया है तो ये इसी पेपर पे आ जाएगा। ये कुछ नैपकिन वाला जो पेपर होता है उससे थोड़ा सा मोटा पेपर होता है और देखिए नीचे बिल्कुल भी दाग नहीं लगा और ट्रे बिल्कुल सही है। तो ये एक बहुत ही अच्छी चीज़ है, लोकल शॉप पे आप इसे ट्राई करिएगा, आपको ज़रूर मिल जाएगी।
Oh, I should've known.
आज मैं बनाने जा रही हूँ पनीर की बहुत ही टेस्टी सब्जी और ये ढाबा स्टाइल पनीर की सब्जी है, बहुत टेस्टी लगती है, आसान है बनाने में। और हाँ, इसे इसमें हम थोड़े से काजू डाल के ना इसको हम काजू पनीर भी बोल सकते हैं कि। और इसके लिए हम क्या करेंगे, पनीर को मोटे-मोटे क्यूब्स में काट के इसको मैरिनेट करेंगे।
Should, should've let you go. Oh, I should've known. Should've let you go.
पनीर को कट करने के बाद मिलाएंगे मसाले, जिसमें है लाल मिर्च, हल्दी, धनिया, नमक आप डाल दीजिए एक चम्मच और इसके अलावा जिंजर गार्लिक पेस्ट और दही। ये सारी चीज़ें मिला के मैरिनेट करने के लिए हम इसको करीब 20-25 मिनट के लिए रख देंगे और उसके बाद बढ़ेंगे अपने नेक्स्ट स्टेप पे, यानी कि मसालों के लिए। तो इसके लिए मैंने क्या करी है, दो मीडियम साइज अनियन ली हैं और उनको मैं चॉप कर लूँगी। यहाँ देखो एक चीज़ मैं आपको बताऊँ, आजकल मार्केट में बहुत अलग-अलग तरीके के टूल्स आते हैं और वो टूल्स जो हैं हमारे kitchen के काम को बहुत ही आसान बना देते हैं। तो सस्ते अगर आपको चाहिए तो आपको लोकल मार्केट में ही मिलेंगे, थोड़ा सा ऑनलाइन ये महंगे हो जाते हैं। और इसी तरह से मैंने दो टमाटर भी जो हैं इसी सब्जी के लिए कट कर लिए हैं।
और एक चीज़ और है, कई बार ऐसा होता है कि ये टूल्स हमें यूज़ करने नहीं आते हैं तो हमें लगता है कि ये ख़राब हैं, लेकिन इनको थोड़ा सा यूज़ करना हमें सीखना पड़ता है, जो कि धीरे धीरे एक्सपीरियंस के साथ ही आता है। तो जब कभी भी आप टूल्स लें तो उनको यूज़ करना, कैसे यूज़ करना है वो थोड़े टाइम में सीख लीजिए, तभी हमें उसका रिव्यू देना चाहिए, खासकर तब जब आप एक जो है क्रिएटर हों, क्योंकि उससे बहुत लोग फॉलो करते हैं। तो टमाटर और प्याज मैंने कट कर ली और इसी तरीके से मैं आपको बताऊं, जैसे अब मुझे कुछ आगे चीज़ें पीसनी हैं तो मेरे पास एक मिक्सी है जो कि वंडर शेफ़ की है। इसके बहुत नेगेटिव रिव्यूज़ मैंने देखे थे, कोई प्रमोशनल वीडियो देखो नहीं है, लेकिन ये मेरी अच्छी खासी चल रही है, बढ़िया चलती है। हाँ, आवाज़ थोड़ी ये ज़्यादा करती है, वो तो है। तो अब देखो रेसिपी के लिए हम क्या करेंगे, मलाई लेंगे, जो हमने घर की मलाई होती है, तीन बड़े चम्मच ली और इसमें ऐड कर देंगे दस बारह काजू। ऑप्शनल है, नहीं हो काजू तो रहने दीजिएगा। काजू ऐड करके हम इसको पीस लेंगे। तो देखिए ये मेरी वंडर शेफ की ही मिक्सी है और इसमें मैंने काजू डाले हैं।
Oh, I should've known. Should, should've
थोड़ी आवाज़ तो ये करती है, तो इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम की जहाँ तक बात है वो थोड़े से डिपेंड करते हैं कि आपके पास कैसा आइटम आया है। नहीं पिसे तो थोड़ा सा दूध डाल लीजिएगा। अब कुछ नए टूल्स के बारे में आपको बताती हूँ। ये मैंने जो है अमेज़ॉन से लिए थे, एक अमेज़ॉन से लिया है और एक लोकल शॉप से लिया है। ये बड़ा ही अच्छा है ये वाला टूल। ये एक ना बहुत अलग-अलग ढंग से पील करता है। आ, मेरे पास अभी खीरा वगैरह नहीं है, अगर उसे पील करेंगे ना तो पूरी लंबी सी लेयर इससे निकल आती है। बहुत अलग-अलग स्टाइल में ये पील करता है और बिल्कुल इसी तरीके से ये तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा। पता नहीं इसमें क्या जादू है कि जब मैं इससे कट करती हूँ ना आलू को, तो जो इसकी चिप्स बनती हैं बहुत ही टेस्टी करारी बनती हैं। एक डेढ़ महीना हो गया इन टूल्स को मुझे मंगाए हुए। इससे ना आप सलाद के लिए बहुत अच्छी अच्छी जो है खीरा हुआ, मिर्च हुई, वो सब कट कर सकते हो, टमाटर कट कर सकते हो। बड़ा सही मुझे लगा, हैंडी भी है, फंक्शनल है। जैसे जो हमारे इस तरीके के बहुत और भी टूल्स आते हैं लेकिन उनको यूज़ करना ना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, उनमें पहले आइटम्स लगाओ फिर उन्हें हटाओ। ये मुझे बहुत बढ़िया लगा और डिज़ाइन बहुत अच्छा बन जाता है। बस एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि जब आप इससे कट करें ना चिप्स बनाने के लिए तो थोड़ा सा पतला आलू कट करें। ये बड़ा ही हैंडी और अच्छी चीज़ है और ये दोनों ही मुझे बढ़िया लगे। और वैसे पहले जब मैं चिप्स बनाती थी तो पहले थोड़ा सा आलू को आधा बॉयल करके, थोड़ा सा कच्चा करके फ्रिज में रख के फिर मैं इन्हें फ्राई करती हूँ। जब बड़ी अच्छी फिंगर चिप्स बनती हैं जैसे मैकडोनल्ड्स वगैरह में रहती हैं तो वो बिल्कुल वैसा ही जो है ना टेस्ट इसमें आया, जबकि मैंने ना तो आलू बॉयल किया है ना फ्रिज में रखा है।
let you go, but I wanted to.
जब कभी भी मैं kitchen में काम करती हूँ ना तो मुझे जो हाथ में ना कुछ ना कुछ कपड़ा चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। तो मैं कुछ बिल्कुल बढ़िया साफ़ सुथरी जो तौलिया यानी कि टॉवल्स होती हैं kitchen की, उन्हें रखती हूँ। ये मैं बाहर ही रखती हूँ। और जैसे देखिए ये एक स्पॉन्ज वाइप है, ये तो मेरे लिए ज़रूरी है, बिल्कुल हाथ में होना ही चाहिए। तो जो इस तरीके की क्लीन वाली जो तौलिया होती हैं, टॉवल्स होते हैं या kitchen के कपड़े होते हैं, उनको मैं रखती हूँ इस तरह से बाहर। और कुछ जो ये मैंने पुरानी जो थी ना तौलिया, उनके ऊपर मैंने एक फैब्रिक लगा के ये मैंने खुद बनाई थी, आप लोगों को बताया भी था।
ये थोड़ी सी मुझे डार्क कलर की चाहिए होती हैं सफाई करने के लिए। जैसे आपने कोई भी चीज़ यूज़ करी तो उसे हाथ के हाथ आपको साफ़ करना रहता है, तो ये डार्क कलर की ना जो है पुरानी वाली, ये बहुत काम में आती हैं। एक मैं रखती हूँ जब मैं रोटी बनाती हूँ ना तो उसके नीचे बिछाने के लिए, ये बिल्कुल अलग मैंने दो रख रखी हैं। कभी भी यूज़ करने के बाद मैं इसको नहीं रखती हूँ। ये तो देखिए पुरानी वाली है, इसको यूज़ करने के बाद मैं थोड़ा सा इसे धूप में सुखा दो या वॉश कर लो, क्योंकि अगर आप आटा अगर इसमें लगा होगा और अंदर रख दोगे तो कॉकरोचेज या कीड़े होने की चांसेस बहुत ज़्यादा रहती हैं। तो जो आपका रोटी का फैब्रिक है, चाहे वो रोटी बिछाने का फैब्रिक है या बनाने का फैब्रिक है, उसको कभी भी मत रखिए इस तरह से, बिल्कुल थोड़ा सा धूप दिखा के या वॉश करके ही रखिए। और जहाँ तक डार्क कलर की जो है कपड़े की बात है kitchen की, मैं एक इस तरीके का भी रखती हूँ, क्योंकि जो kitchen के दाग होते हैं वो हमेशा साफ़ तौलिया या साफ़ कपड़े से क्लीन नहीं हो पाते हैं। ये पुरानी ही kitchen की तौलियाँ हैं, लेकिन इनको क्लीन करके ही मैं रखती हूँ। हमेशा ध्यान रखिएगा कि ड्रॉर्स के अंदर कभी भी kitchen की गंदी तौलिया मत रखिए। और देखिए कुछ खूबसूरती बढ़ाने के लिए बहुत ही सुंदर ये एक टाल है। देखिए ये भी मैं आपको बनाना सिखा दूंगी, ये तो मैंने अमेज़ोन से ली थी। इसको टांगने के लिए वैसे तो छोटा सा हैंगर चाहिए, लेकिन मैंने हेयर बैंड की मदद से इसको अब मैं हैंग करूँगी। और इसके लिए आ, है क्या, जैसे थोड़े बहुत जुगाड़ तो बिठाने पड़ते हैं। और हैंग करने के लिए मैंने जो ली वो वुडन क्लिप्स ली हैं। अब बड़ी अच्छी हैं, दिखने में भी अच्छी लगती हैं। अलमारियों के अंदर हुआ, कहीं आप काउंटर टॉप के ऊपर हुआ, दिखने में भी सुंदर लगती हैं और बहुत सस्ती भी हैं। ये मैंने अमेज़ोन से ली थी, तो ये भी लगा सकते हैं, आ, बिल्कुल बढ़िया रहती हैं। तो जहाँ पे आरओ लगा हुआ है ना, उस डोर पे मुझे इसको आ, हैंग करना है। ये नई जो सुंदर सी मेरी तौलिया है, इसको देखिए कितनी प्यारी लग रही है। तो आ, kitchen के सिंक के पास हाथ पोंछने के लिए जब कभी भी ज़रूरत चाहिए तो इस डोर को खोल के ही वैसे भी मैं काम करती हूँ, तो ये मैंने यहाँ पे लटका दी है इसको। तो एक कोई भी एक फैब्रिक या तौलिया आप सिंक के पास ज़रूर रखिए, और जब कभी भी इस वाले डोर को खोलेंगे ना तो अपने आप ही कैबिनेट का जो डोर है अपने आप ही बहुत सुंदर सा दिखेगा। ये भी मैं अभी आपको बताऊंगी कि सिंक में मैंने क्या बिछा रखा है।
Fall in love so bad, like in the
और स्पॉन्ज वाइप्स तो देखिए बहुत ज़रूरी हैं, इनके बगैर तो काम चल ही नहीं सकता है। अब देखिए हम बढ़ते हैं रेसिपी की तरफ। ये मेरा एक बहुत ही अच्छा पैन है, ये मैंने अमेज़ॉन से लिया था, होम सेंटर इसका ब्रांड था। देखिए इनकी केयर करनी बहुत ज़रूरी है। इसमें देखिए थोड़ा सा ये रफ हो गया, सिरेमिक कोटिंग इसमें है। रीज़न ये है कि मैंने एक महीने को ना प्रेम को लगाया था और एक दिन मैं भूल गई थी और अचानक से बस दिमाग से स्लिप हुआ और उसने इसे बहुत ही कर्रे तरीके से क्लीन कर दिया, जिससे ये निशान पड़ गया। तो कुछ अगर आपके अच्छे बर्तन हैं ना, उनको आप खुद क्लीन करिए, वो हमेशा सालों साल चलेंगे। ज़रा सी भी गलती से होता क्या है, हमारी ये महंगी चीज़ें ख़राब हो जाती हैं। मैं तो कोशिश बहुत ज़्यादा करती हूँ अपनी चीज़ों को संभालने की ताकि वो ख़राब ना हो। तो अगर मैं कभी कोई महंगी चीज़ खरीदती हूँ तो उस उसका उतना ही मुझे ध्यान भी देना पड़ता है, इसीलिए वो इतने दिनों तक चलती है।
तो अब देखिए रेसिपी में हमें क्या करना है, एक पैन लीजिए और उसमें जो है अब हमें ऑयल डाल के जो हमारा ये Marinated Paneer है ना, जिसे 20-25 मिनट रख दिया है, इसको थोड़ा सा हमें फ्राई करना है। फ्राई तो नहीं कहेंगे, बस थोड़ा सा हमें सेकना है। और ये देखिए मेरा जो ये स्पैचुला है, यानी कि ये, इस, ये बहुत ही अच्छा है और हमेशा सिरेमिक के बर्तनों के लिए, नॉन स्टिक बर्तनों के लिए आप इसी तरीके के स्पैचुलास का ही यूज़ करिए, अच्छे हैं। बस इनके संग दिक्कत यह है कि अगर इसे आप गंदा छोड़ देंगे तो इसमें हल्दी के स्टेन्स लग जाते हैं। आप लोगों ने रिव्यू मांगा था इसलिए दिया। देखिए अब इसमें दही थी जिससे दही ने पानी छोड़ा जब हम इसे फ्राई कर रहे हैं बहुत कम ऑयल में, लेकिन अपने आप देखिएगा ये पानी चला जाएगा, पनीर गल जाएगा। और अगर आप बच्चों को ऐसा भी खाने को दे देंगे ना तो वो सारा खा जाएंगे, ये इतना टेस्टी लगता है। बहुत अच्छी रेसिपी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और बहुत आसान भी है और जल्दी से बन जाती है। देखिए बिल्कुल ऑयल निकल गया है, वो सॉरी पानी निकल गया है और ड्राई हो गया है पनीर। सिक जाएगा जब अच्छी तरीके से तो हम इसको अलग एक बोल में खाली कर लेंगे।
Movies on the tree. You're like in the
मक्खन हमने लिया दो टेबल स्पून और उसमें एक चम्मच कोई भी घी, देसी घी, कुकिंग ऑयल कुछ भी मिला लीजिए। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे जीरा। एक चम्मच जीरा डालने के बाद थोड़ा सा उसे भूनने के बाद बढ़ेंगे आगे। और अब हमें इसमें डालना है जिंजर गार्लिक पेस्ट एक चम्मच। थोड़ा सा भूनने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे अपनी चॉप्ड प्याज, जो कि दो मैंने ली थी मीडियम साइज़ की। अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे, मतलब भून लेंगे इस प्याज को सुनहरा होने तक। और साथ के साथ ना अपने जितने भी मेरा क्लीनिंग का काम होता है हमेशा kitchen में साथ के साथ करती हूँ। ये मेरी kitchen को साफ रखने की एक बहुत अच्छी ट्रिक है। अब देखिए इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर। भूनने के बाद अब इसमें हम जो हमने टमाटर काट के रख रखे हैं ना दो, वो और नमक दोनों ऐड कर देंगे। जब टमाटर अच्छी तरह से भुन जाएगा तो जो हमने पेस्ट तैयार किया था ना मलाई का और काजू का, वो इसमें ऐड कर देंगे। उसको भी थोड़ा सा भूनेंगे। अपने आप ये वाइट कलर से ना बिल्कुल सब्जी के कलर का हो जाएगा, बहुत ही बढ़िया इसका कलर आएगा। जब ये बिल्कुल आ, मतलब ये घी छोड़ देगा जो इसमें मलाई है, तो हम इसमें ऐड करेंगे पनीर जो कि हमारे आ, सिके हुए थे। कसूरी मेथी डालेंगे। कसूरी मेथी के साथ साथ गरम मसाला इसमें ऐड करेंगे। अगर आप चाहें तो थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर भी इसमें ऐड कर लीजिए। और हमारी एक बहुत ही शानदार डिलीशियस शाही सब्जी तैयार है, बहुत टेस्टी ये लगती है।
movies on the tree.
के साथ मैंने तंदूरी रोटी बनाई थी, लेकिन उसकी रेसिपी नहीं शेयर कर रही हूँ। अब मुझे धोने हैं अपने kitchen के बर्तन। हमेशा ध्यान रखती हूँ कि kitchen का सिंक गंदा ना रहे।
तो मैं जब रात का काम होता है ना तो ज़्यादातर जो इतने भी अपने बर्तन होते हैं क्लीन करके रखती हूँ। अभी मेरी क्लीनिंग के बाद जो बास्केट है ना जिसमें बर्तन रखती हूँ उसमें मेरा अपना बाहर का सामान रखा है, इसलिए वो नहीं है। ये आप कुछ ग्रीन ग्रीन सा देख रहे हो, ये क्या है बताती हूँ। ये सिंक मैट होते हैं। जब हम सिंक को साफ़ सुथरा रखते हैं, बिल्कुल चमकदार रखते हैं, तो कई बार क्या होता है कि ये इतना साफ़ नहीं रह पाता है, क्योंकि जो हम बर्तन इसमें रखते हैं उसकी गंदगी लगा मतलब सिंक पे लगी रहती है। तो सिंक को तो हमेशा जब कभी भी आप बर्तन धोएं उसके बाद ज़रूर क्लीन करें। बहुत अलग-अलग तरीके के क्लीनर आते हैं। वैसे तो मैं अपने ग्रेनाइट के सिंक को क्लीन करने के लिए एक ब्लू ऑक्सी का स्टेन रिमूवर था ना, हार्ड स्टेन, वो जो पानी के गंदे दाग छुड़ाने वाला था ना स्टेन रिमूवर, उसका ही यूज़ करती हूँ। वैसे मैं आगे बता दूंगी, एक नया प्रोडक्ट भी लेकर आई हूँ और इसमें ज़रूर मैं लगाती हूँ जाली, आप लोगों के साथ शेयर करी थी। और ऊपर से जो ये शीट है ना, ये सिंक का मैट होता है जो कि एक मोटी प्लास्टिक का बना होता है। इसका देखो एक तो डिज़ाइन बहुत अच्छा है, थोड़ा सा छोटा है, एक और इसमें मैं लगाऊंगी। लोकल शॉप पे कहीं पे भी आपको ये मिल जाएंगे, बहुत डिज़ाइन में आते हैं। जब आप कोई कांच का बर्तन रखते हो तो आवाज़ नहीं होती है, एक तो वो गिरता नहीं है, दूसरा बहुत सारी गंदगी जब आप बर्तन धोते हो तो इसी में फंस जाती है, जिससे कि आपकी नाली कभी भी रुकती नहीं है। तो देखिए अभी मैंने बर्तन धोए तो उसकी बहुत सारी ऐसी गंदगी जो कि कहीं ना कहीं चली जाती सिंक में, वो बच गई। तो इससे क्या होता है, सिंक हमारा साफ रहता है, कांच के बर्तन जल्दी टूटते नहीं हैं और बहुत ज़्यादा आवाज़ बर्तनों में नहीं होती है। तो तो ये था एक छोटा सा वीडियो, पसंद आए ना तो लाइक ज़रूर कर दिया करो, अच्छा लगता है। और फिर मिलेंगे कुछ नए और इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए okay friends, thank you and bye bye.